Hello friends, myself Amrut Rana. Welcome to my eEduKnowledge YouTube channel. If you are not subscribed, then subscribe for latest update videos. हमने फर्स्ट भाग में पार्ट में कनौज के राजा हर्षवर्धन के बारे में सब कुछ पढ़ा। अब हम ये पार्ट टू में वतापी के बारे में जो बड़ा एक स्टेट है उसके बारे में हम पढ़ेंगे। When King Harsh was ruling over his empire in North India, King Pulkeshi II was ruling in South India. He had earlier defeated Harsh. North India में हर्ष का राज चल रहा था, उसी टाइम में, उसी समय पे साउथ के अंदर Pulkeshi- II का, आ, रूलिंग था, यानी रूल कर रहे थे साउथ के, साउथ इंडिया में। और आप हम लोगों ने पहले पढ़ा, पढ़ा हर्षवर्धन के बारे में जब पढ़े थे तब हमने, आ, पढ़ा था कि उन्होंने Pulkeshi- II ने हर्षवर्धन को डिफीट किया था। Route to the Throne. अब हम लोग इनका, इनके जो, अ, थ्रोन पे आ, आए तो कौन-कौन से इसके डायनेस्टी में गए, कौन से डायनेस्टी से ये बिलोंग कर रहे हैं उसके बारे में हम पढ़ेंगे। The king of the Chalukya dynasty establish a vast empire in South India which they rule from their capital at Vatapi, Badami, Karnataka. अभी के टाइम में वो बदामी कर्ना-, कर्नाटका में आया हुआ है। तो ये जो Pulkeshi- II राजा है, किंग है, वो चालुक्य, चालुक्य यानी कि सोलंकी डायनेस्टी से बिलोंग करते थे। और ये जो पूरा का पूरा जो वा-, एम्पायर था साउथ इंडिया में, वो वास्ट एम्पायर एस्टाब्लिश किया था सोलंकी डायनेस्टी ने। और उनकी जो कैपिटल थी उस टाइम पे वतापी उसकी कैपिटल थी। और उनको एस्टाब्लिश करने में Pulkeshi- I ने बहुत ही भागीदारी, अ, उनकी है, बहुत अहम, अ, उनका काम माना जाता है। A great king of the Chalukya dynasty perform the Ashvamedha Yagna. तो जो Pulkeshi- I है उन्होंने, वो चालुक्य डायनेस्टी का बहुत बड़ा एक महान, अ, राजा है, उन्होंने अश्वमे-, अश्वमेध जो यज्ञ होता था, जो अश्वमेध का, उन्होंने किया था। His flag had the symbol of Varaha avatar. उनके फ्लैग में वराह अवतार का एक चिन्ह था। His son Kirti Varma ascended the throne after him. फिर बाद में Pulkeshi फर्स्ट के बाद आ, बाद कौन आया? उसका सन। कौन था उसका सन का नाम क्या था? कीर्ति वर्मा। तो कीर्ति वर्मा जो है उनके थ्रोन पे आए। उसके बाद he was succeeded by his brother. तो कीर्ति वर्मा के बाद उसका ब्रदर, इसका ब्रदर का नाम है Mangalesh, who build the grand Vishnu temple at Vatapi, जिन्होंने विष्णु टेम्पल का बिल्ड किया है, बहुत बड़ा टेम्पल उन्होंने बिल्ड किया था वतापी के अंदर। After him the righteous Pulkeshi two become king and rule over the empire for thirty years. Mangalesh के बाद कौन आया? Pulkeshi two. Pulkeshi one, one के बाद कीर्ति वर्मा, कीर्ति वर्मा के बाद मंगलेश, जिन्होंने विष्णु टेम्पल वतापी के अंदर बिल्ट किया था। ये इन्फॉर्मेशन आपको याद रखना है। मंगलेश के बाद Pulkeshi टू रूल पे आया, उन्होंने थर्टी इयर्स तक रूल किया। यहाँ पे फोटोज भी दी गई है Pulkeshi टू की। अब उनके कार्यकाल में उन्होंने जो जो काम किए होंगे वो सब यहाँ पे दिए गए, वो उनके बारे में हम पढ़ेंगे। Pulkeshi was a valiant king who won many battles, यानी कि ये बहुत योद्धा थे, बहुत क्लेवर योद्धा और बहुत महान योद्धा थे, इसलिए वो बैटल ज़्यादा करते थे और बहुत ही ज़्यादा उन्होंने बैटल्स जीते हैं। His first victory was over Lat south, यानी कि साउथ गुजरात के अंदर लाट एरिया है हमारा गुजरात के अंदर, वो साउथ गुजरात में है और उनको उन्होंने वॉन किया था, पहले ही उनको जीत लिया था। फिर his win over Gurjar, जो गुर्जर जाति थी वो नॉर्थ गुजरात के अंदर रूल कर रही थी, तो उन वहाँ पे भी उन्होंने उस एरिया को भी उन्होंने जीत लिया था। He gain control over the Vengi region that lay between the rivers Krishna and Godavari. जो कृष्णा रिवर है और गोदावरी रिवर के बीच वाला जो पार्ट है उसको बोलेंगे वेंगी रीजन। उनको भी उन्होंने वहाँ पे भी उन्होंने कंट्रोल कर लिया था, यानी उनको भी वॉन कर लिया था, कॉन्कर कर लिया था। ऑल्सो एक्वायर्ड आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश को भी उन्होंने जीत लिया था। He transfer the capital Vatapi into a city magnificence and splendour. जो वतापी कैपिटल है उनको बहुत ही अच्छी नगर बना दिया था, बहुत अच्छा एक सिटी बना दिया था उन्होंने।
The armies of Harshvardhan and Pulkeshi two fought a great battle near a river Narmada in which the former was defeated. हम लोगों ने ये पहले पढ़ लिया है। हर्षवर्धन और Pulkeshi- II की जो आर्मी है कहाँ पे बैटल हुआ? रिवर नर्मदा के पास, वहाँ पे उन्होंने, और वही उनकी एक बॉर्डर बन गई थी रिवर नर्मदा के उस साइड जो है हर्षवर्धन का, और इस साइड था वो Pulkeshi- II का साउथ एरिया था। This halted Harsha's expansion toward South India, यानी कि यहाँ से जो हर्ष का एक्सपांशन जो करने का जो मंसूबा था वो एक ख़त्म हो गया, यानी कि हर्ष ने बस वहाँ तक उनका रोक लगा दिया था, अब लड़ाई बंद कर दी थी। Empire of Kannauj and could not extend beyond Narmada. Narmada के बाद वो आगे नहीं पहुँच पाए क्योंकि वहाँ पे उन, उन्होंने बैटल कर दिया था और बैटल में हर्षवर्धन को हार मिली थी। Pulkeshi- II was not only a great warrior but, but also a lover of arts, यानी वो वॉरियर के साथ साथ उनको आर्ट्स के प्रति भी बहुत ही लगाव था। The cave of Vatapi, Dharapuri were built during his reign. उसके समय में धारापुरी और वतापी की केव बिल्ड किया था, बनाया गया था। The famous cave murals, famous, famous cave murals of Ajanta were also a painted at that time. उस टाइम पे जो अजंता, हम लोगों ने बहुत बार नाम सुना हुआ है, हमको मालूम भी होगा, तो अजंता जो है उनमें पेंटिंग करवाना, जो इमेजेस बनाना उस टाइम पे किया था। In his travels Hiuen Tsing visited the court of Pulkeshi- II and has given a vivid account of its grandeur. यानी हम लोगों ने हर्षवर्धन के टाइम में यूएन टी सिंह के बारे में पढ़ लिया। उन्होंने सिक्स्थ प्रयाग का आ, जो कांग्रेगेशन था उनमें भी पार्टिसिपेट किया था। तो हर्षवर्धन के टाइम में ये आया हुआ था, फाइव इयर्स तक वहाँ पे नालंदा यूनिवर्सिटी में रहे, उनके बारे में पढ़ा इंडिया, और इंडिया में फिफ्टीन साल तक रहा। तो उस टाइम में ये Pulkeshi- II के जो रूलिंग रीजन था वहाँ पे भी साउथ एरिया में भी वो विजिट किया था। तो वहाँ पे भी उन्होंने Pulkeshi- II के बारे में बहुत अच्छे से लिखा है कि उनका जो राज्य है बहुत बड़ा है, बहुत अच्छा है।
The king of Chalukya dynasty were followers of Hindus. जो चालुक्य डायनेस्टी है वो सोलंकी डायनेस्टी या चालुक्य डायनेस्टी है वो हिंदुज्म को फॉलो करती है। ड्यूरिंग दिस टाइम, इसके टाइम में Buddhism went into a decline, यानी बुद्धिज्म जो रिलीजन एक पंथ है वो डिक्लाइन यानी उसका प्रभाव जो था वो बहुत ही कम हुआ। लेकिन while the Digambar Jain sect gain a popularity, लेकिन दिग-, दिगंबर नाम का एक पंथ जैन पंथ है, उनका जो, आ, प्रभाव था वो एक पॉपुलैरिटी यानी कि बहुत ज़्यादा था और वो बढ़ा भी। Harshavardhana and Pulkeshi two were contemporary rulers. However, Harsh fought fewer battle as compared to Pulkeshi, who continued waging wars. He finally met his end in 642 6 CE in a conflict with the Pallava king of Kanchipuram. King Harshavardhan died 5 years after him. मतलब कि Pulkeshi- II जो है वो उनकी जो महत्वाकांक्षा थी वार करने की उन्होंने कंटिन्यू रखा, लेकिन जो हर्ष है उन्होंने बैटल करना थोड़ा कम कर दिया, या फिर बाद में एज कंपेयर टू Pulkeshi के बा-, अ, Pulkeshi से उन्होंने बैटल करना ही छोड़ दिया था और वहाँ पे उनके राज्य में ही वो आराम से रहते थे। लेकिन जो यहाँ पे जो Pulkeshi है उनका जो सपना था वो बहुत बड़ा था, यानी बहुत ज़्यादा, अ, वार करने का, तो वार करके वो कॉन्कर करने का, तो ऐसे में ये चालू ही रखा उन्होंने वार करना, continued waging wars. He finally met his end, end यानी इसका जो डेड हो गया, मृत्यु हो गया 642 में। किसके साथ? पल्लव किंग जो था, पल्लव किंग था कांचीपुरम में, पुरम का, उन्होंने उनके साथ कॉन्फ्लिक्ट हुआ यानी वार हुआ। उस टाइम पे 642 में उनका मृत्यु हो गया, डेड हो गया। King Harshavardhana died 5 years later, यानी जो किंग है हर्षवर्धन Pulkeshi से 5 इयर्स ज़्यादा जिए और बाद में उनका मृत्यु हुआ या उन डेड हुआ। Thank you, have a great day.